नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, Moil लिमिटेड में डुप्लीकेट ईटीपी यानी कि डुप्लीकेट रॉयल्टी के तहत करोड़ों का यहाँ पे व्यापार किया गया है, यानी कि करोड़ों की यहाँ पे रेती सप्लाई किया गया है, जिसमें डुप्लीकेट ईटीपी विदाउट रॉयल्टी इन लोगों ने काम किया है, जिसमें nagpur Crime Branch detection team इस पे काम कर रही है। एसआईटी का गठन भी हुआ है और अमितेश कुमार जो कि कमिश्नर ऑफ पुलिस है nagpur के, उनके देख रेख में इस पे जांच चल रही है।
वो जो रेती सप्लाई Moil को हुआ था, उस सप्लाई के दरमियान जो ई टी पीज यूज़ किए गए थे वो बोगस थे, ये निष्पन्न हुआ था। प्राथमिक तपास में ये स्पष्ट हुआ है कि ये पूरे, अ, ई टी पीज जो थे ये बोगस थे, फ्रॉडुलेंट थे। इस पूरी इसमें 120 बी क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के भी सेक्शंस लगाए गए हैं। जो भी रैकेट के, अ, में शामिल है उस पूरी रैकेट को, अ, निष्पन्न करने के लिए और उनको अटक करके कार्रवाई करने के लिए ऑलरेडी हमारी टीम प्रयत्नशील है।
तीन ऐसे नाम हैं जिसे Crime Branch कई दिनों से, पिछले कई दिनों से ढूंढ रही है, जिसमें से एक नाम विलास कावड़े जो कि ठेकेदार है, दूसरा नाम दीनदयाल राहंगडाले जो कि पेशे से एक शिक्षक हैं, तीसरा नाम सदरे आलम है। ये सब मिलजुल कर काम करते हैं और फिलहाल ये तीनों पिछले कई दिनों से अपने क्षेत्र से बाहर हैं। सवाल ये है कि आखिर कितने दिन तक बाहर रहेंगे और आखिर कब तक बसते रहेंगे, और आने के बाद क्या फिर सीना तान के चलेंगे कि हाँ हम तो चोर नहीं थे, हमने तो कुछ गड़बड़ नहीं किया, या फिर इन्हें अपनी गलती का एहसास होगा, या फिर एहसास किस तरीके से होगा, इन्हें क्या, इस पे क्या कार्रवाई होती है, ये आने वाले समय में हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर ये तीनों जो अभी, अ, जिसे Crime Branch की एसआईटी टीम ढूंढ रही है, आखिर ये तीनों किसके साथ रहते थे, आखिर इस पे किसका आशीर्वाद था और जिसका भी आशीर्वाद था उस पे किसका आशीर्वाद था, ये भी एक बड़ा सवाल है। महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन होने के बाद कई ऐसे अहम खुलासे इस सरकार में देखने को मिल रहा है, जो पिछले ढाई वर्ष में जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ चोरी, डुप्लीकेट काम और भ्रष्टाचार किया है, ऐसे कई लोगों के नाम संभवतः सामने आ सकते हैं। लेकिन फिलहाल ये तीनों नाम अभी आपके सामने हैं और सूत्र बताते हैं कि कुछ ट्रकें जो उसमें यूज़ की गई थी, जो चलाई गई थी डुप्लीकेट रॉयल्टी के साथ, डुप्लीकेट ईटीपी को लेकर के, उसमें से कुछ ट्रकें Crime Branch ने अभी अपने अंदर में उठा लिया है और कुछ ट्रकें अभी वो ढूंढ रही हैं। आप देखते रहें INBCN NEWS। अधिक जानकारी को लेकर जल्द हम आपके सामने हाजिर होंगे अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।